दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कुछ ऐसे वीडियो क्लिप्स जो कि आपने बिग बॉस के घर में नहीं देखे होंगे। यहाँ पे vikash gupta और Eijaz khan बहुत ही एक पर्सनल टॉक करते हुए नज़र आते हैं। अब दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पे vikash gupta कहते हैं Eijaz khan को कि मैं पिछले चार सीज़न से लगातार बिग बॉस के घर में आ रहा हूँ और जब मैं पहली बार आया था तो मुझे लगा था कि मैं एक या दो हफ्ते बाद बिग बॉस के घर से निकल जाऊँगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ। वहीं दोस्तों आपको बता दें, vikash gupta आगे ये भी कहते हैं कि हर सीज़न में कंडीशंस अलग होते हैं, हर सीज़न में जो आने का मेरा प्रोस्पेक्टिव होता है, मतलब कि जो आने का पूरा वजूद होता है वो अलग होता है। अब यहाँ पे vikash gupta समझाते हैं Eijaz khan को कि Eijaz khan आप बहुत अच्छा खेल रहे थे, लेकिन आप बीच में भटक गए थे और लोगों को समझ नहीं आ रहा था कि Eijaz khan आखिरकार है कौन। फिर यहाँ पे vikash gupta ये भी कहते हैं कि बिग बॉस का घर जो है वो बिल्कुल अलग है। मुझे पहले लगता था कि ठीक है ये एक रोडीज़ जैसे रियलिटी शो जैसा होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पे ना कोई आपको समझाने वाला है, आपको खुद से समझना पड़ता है और ख़ुद से ही अपने आप को आगे ले जाके अपने माइंड से, अपने थिंक से आगे कम्पीट करना पड़ता है। वहीं यहाँ पे vikash gupta ये भी कहते हैं कि ये पूरा गेम जो है माइंड का है, तो Eijaz khan आप स्ट्रांग रहें और अच्छा खेल रहे हैं। तो दोस्तों यही जो बातें हैं दोनों के बीच में हुई है। अब आपका क्या कहना इस बारे में कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा। सब्सक्राइब करें Bollywood Bazaar ताकि आपको हर अपडेट मिले बिग बॉस की सबसे पहले। धन्यवाद।